Hello and welcome back to my YouTube channel, hope you are all doing well. तो आज हम डिस्कस करेंगे ज्योग्राफी के कुछ क्वेश्चंस हैं। ये क्वेश्चंस देखो आपके प्रीवियस एग्जाम्स में ही पूछे गए हैं, सो नो डाउट आपके आने वाले एग्जाम्स में यह बेनिफिशियल होने वाले हैं। इससे पहले हम पार्ट 27 यानी कि 27 वीडियोज़ ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं, जिनमें हमने सिर्फ और सिर्फ ज्योग्राफी के क्वेश्चंस को डिस्कस करके रखा हुआ है। तो अगर आपने वो वाली वीडियोज़ अभी तक नहीं देखी है तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाएँ, वहाँ पर जियोग्राफी क्वेश्चंस करके लिंक दिया गया होगा, उस लिंक पर क्लिक करके आप उन वीडियोस को देख सकते हैं। बाकी आज हम पार्ट नंबर 28 को डिस्कस करेंगे और इन क्वेश्चंस को हम बिल्कुल डिटेल में डिस्कस करेंगे। बाकी अभी तक अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें, साथ में बेल आइकन को जरूर प्रेस करें, साथ में इस वीडियो को लाइक जरूर कर दें। सो क्वेश्चन नंबर 131 की अगर बात की जाए, the latitude of a place expresses its angular position relative to the plane of. तो किसी स्थान का अक्षांश किसके तल के सापेक्ष उसकी कोणीय स्थिति को अभिव्यक्त करता है। तो सबसे पहले आपको यहाँ पर समझना पड़ेगा अक्षांश यानी कि यहाँ पर लैटिट्यूड की बात कही गई है। अब लैटिट्यूड रेखाएं और लॉन्गिट्यूड रेखाएं आपको पता होनी चाहिए। तो ये है हमारी पृथ्वी, तो पृथ्वी पर जो है तो कुछ एक इमेजिनरी लाइंस खींची गई हैं, तो जो भी पश्चिम से पूर्व की तरफ खींची गई हैं तो उनको कहा जाता है लैटिट्यूड यानी कि अक्षांशीय रेखाएँ। और जो भी रेखाएँ जो है तो पृथ्वी से उत्तर से दक्षिण की तरफ खींची गई हैं उनको कहा जाता है देशांतरीय यानी कि लॉन्गिट्यूड रेखाएँ। तो यहाँ पर हम बात कर रहे हैं लैटिट्यूड यानी कि अक्षांशीय रेखाओं की। तो यहाँ पर आपसे पूछा गया है कि किस स्थान का जो अक्षांश होता है वह किसके तल के सापेक्ष उसकी कोणीय स्थिति को अभिव्यक्त करता है। तो आप सभी को पता है यह हमारी पृथ्वी, और पृथ्वी के बीचों बीच से जो है तो कौन सी रेखा गुजरती है, तो वो गुजरती है जीरो डिग्री, जिसको हम इक्वेटर यानी कि भूमध्य रेखा कहते हैं। तो यही आपसे क्वेश्चन पूछा गया है। तो किसी स्थान का जो अक्षांश होता है वह किसके तल के सापेक्ष यानी कि वह जीरो डिग्री यानी कि इक्वेटर तल के सापेक्ष जो है तो उसकी कोणीय स्थिति को अभिव्यक्त करता है। तो इस हिसाब से देखा जाएगा तो इस क्वेश्चन का राइट ऑप्शन क्या हो जाएगा, ऑप्शन यहाँ पर बी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, इक्वेटर। ऑप्शन यहाँ पर भूमध्य रेखा बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अब यहाँ पर भी आपको कुछ एक क्वेश्चन से पूछे जाते हैं तो वो भी आपको यहाँ पर ध्यान में रखते हैं। तो ये तो मैंने आपको बता दिया कि पृथ्वी के बीचों बीच जो है तो जीरो डिग्री यानी कि इक्वेटर रेखा गुजरती है। तो कई बार आपसे पूछा जाता है कि पृथ्वी पर कुल कितनी जो है तो लैटिट्यूड लाइंस हैं यानी कि अक्षांशीय रेखाएं हैं, तो जीरो डिग्री से ऊपर जो है तो कितनी है, तो यहाँ से आप देखोगे तो वो है 90, और नीचे अगर आप जाओगे तो वो भी कितनी है तो वो है 90। तो 90 प्लस 90 कितनी हो गई, तो वो हो गई 180 यानी कि 180 रेखाएँ। और 180 में एक और जोड़ोगे आप जीरो डिग्री यानी इक्वेटर को भी, तो टोटल कितनी हो गई, तो टोटल हो गई 181 यानी कि हमारी पृथ्वी पर कुल कितनी लैटिट्यूड लाइंस हैं तो वह है 181। I hope ये क्वेश्चन आपको समझ में आ गया होगा। कुछ और भी क्वेश्चन आपसे पूछे जाते हैं। क्वेश्चन आपसे पूछा जाता है कि दो अक्षांश रेखाओं के बीच की दूरी कितनी होती है। यह है हमारी अक्षांश रेखाएं, तो दो अक्षांश रेखाओं के बीच की दूरी कितनी होती है, तो वो होती है 111 किलोमीटर। ये भी आपको ध्यान में रखना है। एक और क्वेश्चन आपसे पूछा जाता है कि भारत का अक्षांशीय विस्तार कितना है, तो भारत का अक्षांशीय विस्तार है एट डिग्री फोर मिनट उत्तरी से लेकर के 37 डिग्री सिक्स मिनट उत्तरी अक्षांश। ये भी आपको ध्यान में रखना है, ये भी क्वेश्चन बहुत बार एग्जाम में बनता है। तो अगले क्वेश्चन की बात की जाए, सो क्वेश्चन नंबर हमारा वन थर्टी टू है, local thunderstorms nor'westers are prominent in. तो स्थानिक तड़ित झंडा झंझावात जो है तो नॉर्वेस्टर जो है तो कहाँ पर बहती है? तो यहाँ पर आपसे सिंपल पूछा गया है कि नॉर्वेस्टर जो विंड होती है वह कहाँ पर बहती है? तो वह जो है तो असम या फिर पश्चिमी बंगाल में बहती है। तो असम तो ऑप्शन में नहीं है, लेकिन पश्चिमी बंगाल ऑप्शन में है, तो इस हिसाब से ऑप्शन बी यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अब ये तो हमने देखा भारत के कॉन्टेक्स्ट में कि नॉर्वेस्टर कहाँ पर बहती है, तो वह पश्चिमी बंगाल या फिर असम में बहती है। तो कई बार आपसे पूरे के पूरे वर्ल्ड के कॉन्टेक्स्ट में पूछा जाता है कि नॉर्वेस्टर जो विंड है वह कहाँ पर बहती है। तो जब भी पूरे के पूरे वर्ल्ड के कॉन्टेक्स्ट में पूछा जाएगा नॉर्वेस्टर का, तो वह बहती है न्यूजीलैंड में। ये भी आपको ध्यान में रखना है। मैं आपको हर बार बताता हूँ चिनूक, चिनूक हवा कहाँ पर, कहाँ पर बहती है, तो यह यूएसए में बहती है। फिर मिस्ट्राल, मिस्ट्राल विंड कहाँ पर बहती है, तो यह स्पेन और फ्रांस की सीमा पर बहती है। कई बार आपसे पूछा जाता है बोरा, बोरा जो विंड है वह कहाँ पर बहती है, तो यह एड्रियाटिक सी में बहती है, ये भी आपको ध्यान में रखना है। ब्लिजर्ड भी आपसे पूछा जाता है कि ब्लिजर्ड जो विंड है वह कहाँ पर बहती है, तो वह कनाडा में बहती है, ये भी आपको ध्यान में रखना है। और एक क्वेश्चन जो है तो हमीरपुर बोर्ड के ही एग्जाम में पूछा गया था, हरमटन विंड। तो हरमटन विंड कहाँ पर बहती है, तो यह सहारा डेजर्ट से जो है तो गिनी देश की तरफ बहती है, यानी कि पूर्व से पश्चिम की तरफ बहती है, ये भी आपको ध्यान में रखनी है कुछ एक चीज़ें। अगले क्वेश्चन की बात की जाए, क्वेश्चन नंबर हमारा वन थर्टी थ्री है, Sargasso sea is located in. तो सारगैसो सागर कहाँ पर स्थित है, तो सारगैसो सागर जो है तो नॉर्थ अटलांटिक ओशन में है, यानी कि उत्तर अटलांटिक महासागर में है। ऑप्शन यहाँ पर ए करेक्ट हो जाएगा। ये क्वेश्चन बहुत बार एग्जाम में जो है तो रिपीट होता है, तो ये आपको ध्यान में रखना है। इसी क्वेश्चन से रिलेटेड एक और क्वेश्चन पूछा जाता है। क्वेश्चन आपसे पूछा जाता है कि कौन सा ऐसा सागर है जिसकी तटीय सीमा या फिर तटीय रेखा नहीं है, यानी कि जिसकी कोस्ट लाइन नहीं है। तो ये आपको ध्यान में रखना है कि सारगैसो सी एक ऐसा सागर है जिसकी कोई भी तटीय सीमा यानी कि कोस्ट लाइन नहीं है, ये आपको ध्यान में रखना है। ये क्वेश्चन भी एग्जाम में बनता रहता है, तो ये भी आपको ध्यान में रखना है। क्वेश्चन नंबर 134 की अगर बात की जाए, which is the capital of Japan. तो जापान की राजधानी कौन सी है, तो जापान की राजधानी क्या है, तो वह है टोक्यो। ऑप्शन यहाँ पर डी करेक्ट हो जाएगा। अब यहाँ पर बात की गई है जापान की, तो जापान से भी कुछ एक क्वेश्चन बनते हैं, वो भी मैं आपको यहाँ पर बता देता हूँ। तो सबसे पहले आपको ध्यान में रखना है जापान में जो है तो दो मेन आइलैंड है, एक तो है होकाइडो द्वीप, कौन सा है होकाइडो, और एक है होन्शू द्वीप, कौन सा है होन्शू द्वीप। तो कई बार आपसे यहाँ पर पूछा जाता है कि सबसे बड़ा जापान का सबसे बड़ा आइलैंड यानी कि द्वीप कौन सा है, तो जापान का सबसे बड़ा द्वीप कौन सा है, तो वह है होन्शू द्वीप, ये आपको ध्यान में रखना है। और इसी होन्शू द्वीप पर जो है तो इसकी कैपिटल जो टोक्यो है वह भी स्थित है, ये भी आपको ध्यान में रखना है। और ये जो होकाइडो और होन्शू द्वीप है, इनको अलग करने वाली जलसंधि को क्या कहा जाता है, तो इनको अलग करने वाली जलसंधि को सुगारू जलसंधि कहा जाता है, तो ये भी आपको ध्यान में रखना है। तो ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हैं, ये आपको ध्यान में रखने हैं। अच्छा, यहाँ पर देखो ऑप्शन बी में है क्योटो, तो क्योटो नाम सुनकर के आपको ध्यान में आना चाहिए क्योटो प्रोटोकॉल। क्योटो प्रोटोकॉल हुआ था तो वह कब हुआ था, तो वो हुआ था नाइनटीन नाइन्टी सेवन, उन्नीस सौ सत्तानवे में हुआ था। और यहाँ पर क्या बात कही गई थी, यहाँ पर जो है तो कार्बन डाइऑक्साइड को कम करने की बात कही गई थी, तो ये भी आपको ध्यान में रखना है। अब यहाँ पर ऑप्शन सी देखो नागासाकी, तो ही, हिरोशिमा और नागासाकी का भी आपको पता होना चाहिए। यहाँ से भी कुछ क्वेश्चन बनते हैं, जैसे कि हिरोशिमा और नागासाकी पर आप सभी को पता है कि यूएसए ने जो है तो न्यूक्लियर बॉम्ब गिराए थे। तो यहाँ पर आपसे पूछा जाता है कि हिरोशिमा पर जो है तो यूएसए ने कब जो है तो न्यूक्लियर बॉम्ब गिराए थे और नागासाकी पर कब गिराए थे। तो ये भी आपको ध्यान में रखना है कि हिरोशिमा पर जो है तो छः अगस्त 1925 को जो है तो 1945 को, सॉरी 1945 को जो है तो यूएसए द्वारा जो है तो न्यूक्लियर बॉम्ब गिराए गए थे, जबकि नागासाकी पर जो है तो 9 अगस्त को गिराए गए थे। तो हिरोशिमा पर 6 अगस्त को, जबकि नागासाकी में 9 अगस्त को गिराए गए थे।
हिरोशिमा पर जो न्यूक्लियर बॉम्ब गिराया गया था उसका नाम था लिटिल बॉय, और जो नागासाकी पर बॉम्ब गिराया गया था उसका नाम था फैट मैन। तो ये भी आपको ध्यान में रखना है, ये क्वेश्चन भी बहुत बार एग्जाम में बनते हैं, तो ये आपको सारे के सारे ध्यान में रखने हैं। अगले क्वेश्चन की बात की जाए, which is the first fastest growing tree, तो सबसे तेज़ी से बढ़ने वाला वृक्ष कौन सा है? तो वो है यूकेलिप्टस। ऑप्शन यहाँ पर सी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। ये क्वेश्चन बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और इस क्वेश्चन से रिलेटेड एक और क्वेश्चन पूछा जाता है, वो भी मैं आपको यहाँ पर बताऊंगा। बाकी कुछ एक क्वेश्चन इससे रिलेटेड पूछे जाते हैं, जैसे कि आपसे क्वेश्चन पूछा जाता है कि मोस्ट एक्सपेंसिव वुड कौन सी है, यानी कि सबसे महंगी लकड़ी कौन सी है। ये क्वेश्चन देखो सेंट्रल लेवल के एग्जाम में पूछे गए हैं, तो ये मैं आपको यहाँ पर बता रहा हूँ। तो मोस्ट एक्सपेंसिव वुड कौन सी है? तो वो है अफ्रीकन ब्लैकवुड। कौन सी है? अफ्रीकन ब्लैकवुड, ये आपको ध्यान में रखना है। और कई बार आपसे पूछा जाता है कि सेकंड मोस्ट एक्सपेंसिव वुड कौन सी है, यानी कि दूसरी सबसे महंगी लकड़ी कौन सी है, तो वो है सैंडलवुड। कौन सी है? सैंडलवुड। सैंडलवुड को हम क्या कहते हैं? चंदन की लकड़ी, ये भी आपको ध्यान में रखना है। अच्छा, यहाँ से आप एक क्वेश्चन का आंसर कमेंट्स करके बताओ कि चंदन की लकड़ी यानी कि सैंडलवुड जो है तो भारत में कहाँ पर सबसे ज़्यादा पाई जाती है, किस स्टेट में सबसे ज़्यादा पाई जाती है, वो आप नीचे कमेंट्स में बता दो। बाकी एक और क्वेश्चन जो है तो यूकेलिप्टस से पूछा जाता है, वो मैं आपको यहाँ पर बता देता हूँ। तो कई बार आपसे यहाँ पर क्वेश्चन पूछा जाता है कि किस पेड़ को यानी कि किस ट्री को जो है तो ग्रीन गोल्ड कहा जाता है। ये क्वेश्चन देखो मोस्ट इंपॉर्टेंट है और बहुत बार एग्जाम में बनता है। तो ग्रीन गोल्ड किस ट्री को कहा जाता है? तो यह यूकेलिप्टस को ही कहा जाता है, ये भी आपको ध्यान में रखना है। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स मैंने आपको यहाँ पर बताई, ये सारे के सारे आपको ध्यान में रखने हैं। बाकी अभी तक अगर आपने हमको telegram और Instagram पे फॉलो नहीं किया है तो वहाँ पर जाकर फॉलो कर ले, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। बाकी देखो लिंक कई बार चलता नहीं है तो आपको सिंपली telegram पे जाना है और at the rate Letsprepare2 search करना है, आपको हमारा चैनल मिल जाएगा। उसी प्रकार आपको Instagram पे जाकर के Letsprepare2together search करना है। अगर कोई क्वेरी होगी तो आप मुझे इंस्टा पे मैसेज कर सकते हैं। सो क्वेश्चन नंबर 136 की अगर बात की जाए, which is a drought prone area, तो कौन सा जो है तो सूखा प्रवण क्षेत्र है, तो वह कौन सा है? तो वह है रायलसीमा। ऑप्शन यहाँ पर बी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। रायलसीमा जो है तो एक सूखा प्रवण क्षेत्र है। अब रायलसीमा पड़ता कहाँ पर है, किस स्टेट में पड़ता है, तो ये पड़ता है आंध्र प्रदेश में, ये भी आपको ध्यान में रखना है। अगले क्वेश्चन की बात की जाए, क्वेश्चन नंबर हमारा 137 है, Tehri dam is constructed on which river, तो टिहरी बांध किस नदी पर जो है तो बना है, तो वह भागीरथी नदी पर बना है। ऑप्शन यहाँ पर सी करेक्ट हो जाएगा। अब टिहरी डैम से बहुत से क्वेश्चन बनते हैं, जैसे कि यह कहाँ पर है, तो यह उत्तराखंड स्टेट में है, ये आपको ध्यान में रखना है। फिर कई बार आपसे पूछा जाता है कि इसकी कंस्ट्रक्शन कब जो है तो स्टार्ट की गई थी, तो इसकी कंस्ट्रक्शन जो है तो 1978, 1978 में स्टार्ट की गई थी और 2006 में जो है तो इसका फेज़ वन जो है तो कंप्लीट हुआ था, यानी कि आप कह सकते हैं कि 2006 में इसको स्टार्ट कर दिया गया था, ये आप यहाँ पर कह सकते हैं। और ये जो टिहरी बांध है यह हाईएस्ट डैम है इंडिया का, ये भी आपको ध्यान में रखना है। और जब भी मैं हाईएस्ट की बात करूँगा तो आपको एक पॉइंट, एक क्वेश्चन जो है तो दिमाग में बनना चाहिए कि अगर हाईएस्ट है तो वह कितने मीटर है, यानी कि कितनी इसकी टोटल जो है तो हाइट होगी, तो यह कितनी हाइट पर है, तो यह 260.5 मीटर हाइट पर, ये आपको यहाँ पर ध्यान में रखना है। दो सौ साठ, दो सौ साठ आप यहाँ पर कह सकते हैं, 260 मीटर की हाइट पर जो है तो यह एक हाईएस्ट डैम है इंडिया का, ये आप यहाँ पर कह सकते हैं। अब कई बार आपसे पूछा जाता है कि लॉन्गेस्ट डैम इन इंडिया कौन सा है, तो लॉन्गेस्ट डैम की जब भी बात आएगी तो वह है हीराकुंड, जो कि उड़ीसा में पड़ता है और इसकी टोटल लेंथ कितनी है, तो वह है 25.79 किलोमीटर, ये भी आपको ध्यान में रखना है। भाखड़ा बांध आप सभी ने सुना होगा, तो भाखड़ा बांध से जितने भी क्वेश्चंस एग्जाम में पूछे जाते हैं और जितने भी क्वेश्चंस आपको आते हैं तो वो आप नीचे कमेंट्स में बता दो। भाखड़ा बांध से जित, जिसको जितना भी आता है वो आप नीचे कमेंट्स में बता दो।
तो क्वेश्चन नंबर 184 की अगर बात की जाए, which is a dwarf planet, तो वामन ग्रह कौन सा है? तो वामन ग्रह कौन सा है? तो वह है आयरिस। ऑप्शन यहाँ पर सी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अब कुछ और भी एग्जाम्पल्स हैं ड्वार्फ प्लैनेट के, वो भी आपको ध्यान में रखने हैं। एक तो आपको पता चल गया आयरिस, एक आपको ध्यान में रखना है प्लूटो, एक आपको ध्यान में रखना है सीरस, कौन सा है सीरस, और एक आपको ध्यान में रखना है टेन हाइजिया। क्या रखना है? टेन हाइजिया। तो ये तीन चार हैं ड्वार्फ प्लैनेट के एग्जाम्पल्स, ये आपको ध्यान में रखने हैं, ये बहुत बार एग्जाम में बनते हैं। अब कुछ और भी अगर बात की जाए, जैसे कि ऑप्शन डी में है हाइड्रा, तो हाइड्रा क्या है ये आपको पता होना चाहिए। तो हाइड्रा जो है तो कंस्टलेशन का प्रकार है, यानी कि तारामंडल का यह एक प्रकार है। ऑप्शन बी में है टाइटन, तो टाइटन क्या है आप सभी ने सुना होगा कि शनि ग्रह का सबसे बड़ा उपग्रह कौन सा है, तो वह है टाइटन। तो शनि ग्रह का सबसे बड़ा उपग्रह कौन सा है, तो वह है टाइटन, ये भी आपको ध्यान में रखना है। क्वेश्चन नंबर 185 जो है तो फाइनल आंसर की के अकॉर्डिंग जो है तो स्क्रैप हो चुका है, तो उसको हम डिस्कस नहीं करेंगे। बाकी क्वेश्चन नंबर 186 की अगर बात की जाए, what is the meaning of cloud burst, तो क्लाउड बर्स्ट का अर्थ क्या है, यानी कि बादल का, बादल के फटने का अर्थ क्या है, तो आप सभी को पता है very heavy rain with very heavy storm, यानी कि तेज आंधी के साथ जो है तो अति भारी वर्षा। ऑप्शन यहाँ पर बी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अगले क्वेश्चन की बात की जाए तो which of the following Grand Bank and Dogger Bank are related, तो ग्रैंड बैंक और डॉगर बैंक जो है तो किससे संबंधित है, तो यह जो है तो मेन फिश कैचिंग जोन से संबंधित है, यानी कि मुख्य मछली कैचिंग जोन से यह संबंधित है। ऑप्शन यहाँ पर सी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अब यहाँ पर आपको पता चल गया Grand Bank and Dogger Bank का। तो कई बार आपसे यहाँ पर क्वेश्चन पूछा जाता है कि ग्रैंड बैंक और डॉगर बैंक, ये बैंक जो है तो किस चीज़ के लिए फेमस है। अब फिशरीज़ का आपको पता चल गया, लेकिन आपको यह एक चीज़ ध्यान में रखनी है, यह जो है तो शैलो वाटर फिशरीज़ के लिए फेमस है। किस चीज़ के लिए? शैलो वाटर फिशरीज़ के लिए यह फेमस है। ये क्वेश्चन जो है तो सेंट्रल लेवल के एग्जाम में बन चुका है, तो संभावना है कि आपके आने वाले एग्जाम में पूछा जा सकता है, तो ये आपको यहाँ पर ध्यान में रखना है। अब यहाँ पर बात की गई है ग्रैंड बैंक और डॉगर बैंक की। तो ग्रैंड बैंक की जब भी बात आएगी तो ग्रैंड बैंक कहाँ पर स्थित है ये भी आपको पता होना चाहिए। तो यह न्यू फाउंडलैंड आइलैंड में जो है तो स्थित है, जो कि कनाडा में स्थित है। और यहाँ पर जो है तो दो धाराएँ मिलती, मिलती हैं। आप सभी को पता है कि सबसे ज़्यादा मछली का उत्पादन या फिर मछली कहाँ पर पकड़ी जाती है, जहाँ पर जो है तो ठंडी जलधारा और गर्म जलधारा आकर के मिलती हैं। तो ग्रैंड बैंक में जो है तो एक तो लेब्राडोर की धारा और एक गल्फ स्ट्रीम, ये दोनों आकर के मिलती हैं। लेब्राडोर की धारा जो है तो एक ठंडी जलधारा है और गल्फ स्ट्रीम क्या है तो यह एक गर्म जलधारा है, तो ये भी आपको ध्यान में रखना है। अब ग्रैंड बैंक हमने देख लिया कि कहाँ पर है, तो यह न्यू फाउंडलैंड आइलैंड में स्थित है, जो कि कनाडा में स्थित है। और अच्छा बात करते हैं डॉगर बैंक की, तो डॉगर बैंक कहाँ पर है, तो देखो डॉगर बैंक कहाँ पर है, तो यह है नॉर्थ सी में। कहाँ पर? नॉर्थ सी में यह स्थित है। अब कुछ एक स्टूडेंट्स को पता नहीं होगा कि नॉर्थ सी कहाँ पर पड़ता है, तो आपने क्या करना है, आपने मैप में जाना है और मैप में आपने देखना है यूनाइटेड किंगडम यानी कि यूके, यूके के बिल्कुल ईस्ट में आपको देखना है, पूरब में देखना है, वहाँ पर आपको जो है तो वहाँ पर आपको जो है तो नॉर्थ सी देखने को मिल जाएगा। अगले क्वेश्चन की बात की जाए, क्वेश्चन नंबर हमारा 188 है, which is the longest river in India, तो भारत में सबसे लंबी नदी कौन सी है, तो वो है, हो जाएगी गंगा। ऑप्शन यहाँ पर बी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। भारत की यहाँ पे बात की गई है इसलिए यहाँ पर ऑप्शन बी यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। अब गंगा की लंबाई कितनी है, तो गंगा की लंबाई है 2525 किलोमीटर, ये आपको ध्यान में रखना है। और गंगा देवप्रयाग के स्थान, देवप्रयाग, देवप्रयाग नामक स्थान पर जो है तो अलकनंदा और भागीरथी नामक दो नदियाँ मिलती हैं और वहाँ पर जो है तो गंगा का निर्माण जो है तो हो जाता है, तो ये भी आपको ध्यान में रखना है। ऑप्शन ए में है ब्रह्मपुत्रा, तो ब्रह्मपुत्रा नदी की टोटल लेंथ कितनी है, तो वो है उनतीस सौ किलोमीटर, उनतीस सौ किलोमीटर।
और ब्रह्मपुत्र नदी निकलती कहाँ से है? तो यह कैलाश रेंज या फिर मानसरोवर झील से निकलती है, जो कि तिब्बत में स्थित है। गोदावरी नदी, ऑप्शन सी में देख करके रखा है गोदावरी नदी, इसकी टोटल लेंथ कितनी है? तो इसकी टोटल लेंथ है चौदह सौ पैंसठ किलोमीटर। और ये कहाँ से निकलती है? तो यह त्र्यंबकेश्वर चोटी से निकलती है, जो कि महाराष्ट्र के नासिक में स्थित है। ऑप्शन डी में है कृष्णा नदी, तो कृष्णा नदी की टोटल लेंथ कितनी है? तो वह है चौदह सौ किलोमीटर, ये भी आपको पता होना चाहिए। और ये कहाँ से निकलती है? तो ये वेस्टर्न घाट यानी कि पश्चिमी घाट के महाबलेश्वर चोटी से निकलती है। तो ये इंपॉर्टेंट है। नदियाँ मैंने आपको यहाँ पर बता दी, उनकी टोटल लेंथ भी मैंने आपको बता दी, ये सारी की सारी आपको यहाँ पर ध्यान में रखनी है। अच्छा, हमारे Himachal Pradesh में टोटल जो है तो पाँच नदियाँ बहती हैं, तो वो पाँच नदियाँ, अब देखो Himachal Pradesh staff selection commission Hamirpur board का ट्रेंड चल रहा है कि वो क्या कर रहा है। जैसे सतलुज नदी का पूछा जा रहा है कि सतलुज नदी की हिमाचल में टोटल लेंथ कितनी है, वह टोटल लेंथ नहीं पूछ रहा है, वह पूछ रहा है कि हिमाचल में टोटल लेंथ कितनी है। तो ये आप नीचे कमेंट में बताओ कि हिमाचल में टोटल पाँच नदियाँ हैं, तो उन पाँच नदियों की टोटल लेंथ आप नीचे कमेंट में बताओ, और वो पाँच नदियाँ हिमाचल में कितना बहती हैं वो भी आप नीचे कमेंट में बता दो। अगले क्वेश्चन की बात की जाए, क्वेश्चन नंबर हमारा 189 है, in which of the following state land with maximum area is unusable. तो किस राज्य में अधिकतम अप्रयोज्य भूमि क्षेत्र है, तो वो कहाँ पर है? तो वो है ऑब्वियसली राजस्थान में। ऑप्शन यहाँ पर ए बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अच्छा, राजस्थान से भी कुछ एक क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं, वो भी मैं आपको यहाँ पर बता देता हूँ। तो कई बार आपसे क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि जूनागढ़ का किला राजस्थान में कहाँ पर है? तो देखो जूनागढ़ का किला राजस्थान में कहाँ पर है, तो वो है बीकानेर में। और जिसकी स्थापना किसने की थी? राजा जय सिंह ने इसकी स्थापना की थी, ये भी आपको ध्यान में रखना है। राजस्थान में एक जगह है पोखरण, पोखरण नाम आपने बहुत बार सुना होगा, इस पर एक मूवी भी बनी हुई है। तो कई बार आपसे क्वेश्चन पूछा जाता है कि पोखरण में सबसे पहली बार जो है तो परमाणु परीक्षण हमने कब किया था? तो ये आपको बिल्कुल एग्जैक्ट डेट पता होनी चाहिए, 18 मई 1974, 1974 में जो है तो पोखरण में हमने सबसे पहली बार जो है तो परमाणु परीक्षण किया हुआ था। और उसका नाम हमने क्या रखा था? तो वो रखा था स्माइलिंग बुद्धा। क्या रखा था? स्माइलिंग बुद्धा। उसके बाद देखो हमने 1998 में भी जो है तो सफल परीक्षण किया था, ये आप सभी को पता होगा 1998 में। तो उस समय जो है तो 1998 में जब हमने परमाणु परीक्षण किया था, जो कि एक सफल परीक्षण रहा था, तो उसका नाम क्या था वो आप नीचे कमेंट्स में बताओ। जैसे मैंने आपको बताया 1974 में हमने जो है तो सबसे पहली बार परमाणु परीक्षण किया था और उसका हमने नाम रखा था स्माइलिंग बुद्धा। वैसे ही हमने 1998 में भी जो है तो परमाणु परीक्षण किया था, तो उसका नाम हमने क्या रखा था वो आप नीचे कमेंट्स में बता दो। बाकी देखो अगर आपको नहीं भी आता है तभी आपने गूगल करना है, गूगल पे जाना है, सर्च करना है और सर्च करने के बाद आकर के इस वीडियो में नीचे कमेंट करना है। मैं आपको हर बार बोलता हूँ कमेंट करने से आपका ही फायदा है, जो चीज़ आप कमेंट कर देते हो वो चीज़ आप कभी भूलते नहीं हो, तो मेक श्योर कमेंट ज़रूर करें। सो क्वेश्चन नंबर 190 की अगर बात की जाए, where is Pachmarhi biosphere reserve located है? तो पचमढ़ी बायोस्फीयर रिजर्व जो है तो कहाँ पर है? तो वो है मध्य प्रदेश में। ऑप्शन यहाँ पर सी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। मध्य प्रदेश में कुछ एक नेशनल पार्क हैं, कुछ एक वन्य जीव अभ्यारण्य है, कुछ एक बायोस्फीयर रिजर्व है, तो वो मैं सारे के सारे आपको यहाँ पर बता दूँ। तो मध्य प्रदेश में पन्ना है, कान्हा, माधव हो गया, पेंच हो गया, सतपुड़ा हो गया, बांधवगढ़ हो गया, तो ये सारे के सारे कहाँ पर हैं? तो ये है मध्य प्रदेश में, ये आपको ध्यान में रखना है। अच्छा, यहाँ से भी मैं आपसे एक क्वेश्चन पूछता हूँ। क्वेश्चन ये है कि पेरियार, पेरियार वन्यजीव अभ्यारण्य यानी कि पेरियार वाइल्ड लाइफ सेंचुरी ये कहाँ पर है, किस स्टेट में पड़ती है, ये आप नीचे कमेंट्स में बता दो। तो देखो गाइस, ये थे हमारे कुछ क्वेश्चंस। आई होप वीडियो आपको इन्फॉर्मेटिव लगी होगी। अगर वीडियो अच्छी लगी है तो जरूर से वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ में हमें Telegram और Instagram पे फॉलो करना बिल्कुल ही ना भूलें। तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में। Till then take care.